दोस्तों, ये ताज़ा कच्चा कटहल है जिसे हम काटेंगे और उसे काटने के लिए हम board पे, knife पे और हाथ पे तीनों पे भी अच्छे से Oil लगा लेंगे, क्योंकि ये जो कच्चा कटहल होता है इसमें से एक वाइट कलर का सैप निकलता है, बहुत स्टिकी होता है वो, इसीलिए हम Oil लगा लेने वाले हैं। तो दोस्तों, welcome to Wrishalis Kitchen और आज हम बनाने वाले हैं एक एकदम टेस्टी KATAHAL KI SABJI और उसे बनाने के लिए ही हम ये कटहल काटने वाले हैं। और मैंने Oil लगा लिया है और ये कटहल को मैंने दो पार्ट में कट किया है यहाँ पे। दोस्तों, कटहल का सिलेक्शन इसमें बहुत इम्पॉर्टेंट है। हमें एकदम हरा कटहल लेना है और उसके जो थॉर्न्स है वो एकदम पॉइंटेड रहने चाहिए, बिल्कुल भी वो फ्लैट नहीं होने चाहिए। तो यहाँ पे मैंने इसको दो पार्ट में डिवाइड किया है और आधा पार्ट जो है मैं यूज़ नहीं करने वाली, तो उसको नींबू लगा के हम फ्रिज में रख सकते हैं, जब भी चाहिए उसे यूज़ कर सकते हैं। नींबू से ये काला नहीं पड़ेगा। तो ये आधा हम रख देते हैं और आधा ये लगभग आधा किलो है, तो इसका हम ये थॉर्न्स और ये सेंटर का जो पार्ट है वो निकालने वाले हैं, बाकी सब हम सब्ज़ी में यूज़ करने वाले हैं। तो थॉर्न्स भी हमें एकदम बहुत ज़्यादा नहीं काटने हैं अंदर से, बस ऊपर ऊपर से वो श्रेड कर देने हैं। दोस्तों, कच्चा कटहल बहुत इजी होता है काटने के लिए। तो देखिए यहाँ पे मैंने सारे थॉर्न्स काट दिए हैं और अब आ, हम इसे और टुकड़ों में काटेंगे सो that अंदर का जो डंडा है इसका वो हम निकाल देंगे, उसे हमें यूज़ नहीं करना है। तो आ, हमें उसे पहले निकाल देना है और बाकी का जो सारा कटहल है हमें यूज़ करना है। और इसको हम थोड़े मोटे-मोटे टुकड़ों में काटेंगे क्योंकि हम इसे प्रेशर कुक करने वाले हैं, तो ये एकदम गल नहीं जाने चाहिए बाद में और ये ऑटोमेटिकली फिर थोड़े छोटे हो जाएंगे। तो इन्हें ऐसे मैंने स्क्वायर कट किया है और अब हम ये सारे एक कुकर में ट्रांसफ़र करेंगे और प्रेशर कुक करेंगे। तो ये सारे हम कुकर में ट्रांसफ़र कर देते हैं और फिर इसमें हम थोड़ा सा नमक डालेंगे, थोड़ी सी haldi डालेंगे और हम लगभग यहाँ पे दो टेबलस्पून धनिया का पाउडर डालेंगे और फिर आधा Cup पानी डालेंगे। बस इससे ज़्यादा पानी नहीं डालना है और इसकी हमें एक ही सीटी लेनी है, इससे ज़्यादा नहीं लेनी है, नहीं तो वो ओवर कुक हो जाएगा। तो कुक होने के बाद हमें कुकर खोलना है और देखिए इसमें एकदम थोड़ा सा स्टॉक भी हो गया है, तो ये भी हम सब्ज़ी में यूज़ करेंगे। तो दोस्तों, अब हम मसाला बना लेते हैं और उसके लिए मैंने एक टेबलस्पून Oil डाला है और दो मैंने मीडियम साइज़ के प्याज लिए हुए हैं और उन्हें thinly slice करके इसमें डाल दिया है। तो अब हम इन्हें फ्राई कर लेंगे अच्छे से ताकि ये लाइट पिंक कलर के हो जाए और थोड़े सॉफ्ट हो जाए। तो सॉफ्ट होने तक हमें इन्हें फ्राई करना है। अगर ज़रूरत पड़े तो आप थोड़ा तेल भी डाल सकते हो इसमें। तो अब लगभग ये प्याज हो चुका है, तो इसी प्याज में हम टमाटर डालने वाले हैं। तो टमाटर को भी हमने thinly sliced किया है और दो मैंने यहाँ पे मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं। अगर बड़ा होगा तो आप एक ही टमाटर लीजिए। और उसके बाद मैंने यहाँ पे पंद्रह बीस लहसुन की कलियाँ डाली है और मैंने आधा inch अदरक डाला है। फिर इसमें तीन मैंने हरी मिर्चियाँ डाली है और इसको फिर से थोड़ा सा हम फ्राई कर लेंगे। बहुत ज़्यादा अभी करने की ज़रूरत नहीं है, बस हमें प्याज को अच्छे से पकाना है। तो ये जो है इसमें हम धनिए की डंडियाँ डालेंगे थोड़ी सी। हरा धनिया भी आप यूज़ कर सकते हो, पर डंडियों में बहुत ज़्यादा स्वाद होता है। तो इसे अब हम ठंडा होने के लिए साइड में रख देंगे और उसी पैन में हम और थोड़ा सा तेल डाल के उसमें हम कोकोनट के शेविंग्स जो है उसे अच्छे से टॉस कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने लगभग आधा Cup कोकोनट के शेविंग्स लिए हैं, या आप आधा कोकोनट के शेविंग्स ले सकते हो। और उसे हमें रोस्ट कर लेना है, बस लाइट पिंक होने तक ही करना है, इसे जलाना बिल्कुल भी नहीं है। तो फटाफट इसे चलाते रहिए क्योंकि ये जल सकता है। और ये हो गए हैं अभी, और इन्हें भी हम ठंडा कर लेंगे और ये सारे मसाले को हम एक मिक्सी में ट्रांसफ़र कर देंगे और इसे हम अच्छे से बारीक पीस लेंगे। दोस्तों, ये मसाले को पीसते समय आप थोड़ा सा पानी भी यूज़ कर सकते हो ताकि ये मसाला एकदम फाइन बन जाए। तो अब हम मिक्सी में इसको अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे और इसकी जो है एकदम फाइन पेस्ट हम बनाएंगे। तो यहाँ पे हमारी पेस्ट बिल्कुल रेडी है, तो इसे एक बार चेक कर लेते हैं। तो देखिए ये हमारी पेस्ट यहाँ पे रेडी है। अब हम जो है हमारे सब्ज़ी को तड़का लगा देंगे। तो यहाँ पे मैंने चार से पाँच टेबलस्पून Oil लिया है। आप अगर चाहे तो और ज़्यादा Oil भी यूज़ कर सकते हो या थोड़ा कम भी यूज़ कर सकते हो। और इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा Hing और हम लाल मिर्च पाउडर डालेंगे दो टेबलस्पून। इसी तेल में आपको डालना है और फटाफट चलाना है क्योंकि अगर लाल मिर्च जल गई तो वो कड़वी लगेगी। तो फिर इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी haldi और हमारा जो मसाला है वो फटाफट डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपको प्रैक्टिस नहीं है तो आप पहले मसाला डालिए और फिर उसमें लाल मिर्च डालिए। तो इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे सो that इसको अच्छा कलर भी आएगा और आ, मिर्ची जो है वो Oil में फ्राई होने के बाद उसका फ्लेवर और अच्छा आता है। और थोड़ा सा पानी डाल के हम मिक्सी को अच्छे से वॉश करके सारा मसाला इसमें डाल देंगे। फिर हम इसको कवर करके अच्छे से पकाएंगे सो that इसमें जो भी कच्चापन है वो पूरा निकल जाए और मसाला एकदम अच्छा और फ्लेवरफुल बने। तो 10-15 मिनट पकाने के बाद हम इसका कवर निकाल के एक बार अच्छे से मिक्स करके इसमें हमारे घर का जो गरम मसाला होता है वो हम दो टेबलस्पून डालेंगे। जो भी गरम मसाला आप घर पे बनाते हो वो आप इसमें डाल सकते हो और इसे अच्छे से मिक्स करके पकाइए। दोस्तों, मसाले का अच्छे से पकना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो इसका टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। तो मसाला हमें एकदम इसका Oil छूटने तक इसे पकाते रहना है। फिर से ढक्कन रख के आप उसे पकाइए, फिर से उसको निकाल के अच्छे से मिक्स कीजिए। अगर आपको लगे वो बहुत सूख रहा है तो उसमें थोड़ा पानी डालिए।
तो अब हमारा मसाला रेडी हो चुका है। तो इसमें हमने स्टॉक के साथ हमारा जो कटहल था वो सब डाल दिया है। तो देखिए दोस्तों, पीसेस एकदम उसके जो है इंटैक्ट है और एकदम अच्छे चंक्स में है। ऐसे ही वो रहने चाहिए सो दैट उसका टेक्सचर एकदम अच्छा दिखे। तो इसे हम ढक्कन रख के अच्छे से फिर से पकाएंगे जब तक इसका तेल नहीं छूटता। तो 15-20 मिनट तक हम इसको पकाने के बाद इसमें ऐसा ऑयल बाहर आया है और हमारा मसाला भी देखिए दोस्तों कितना अच्छा दिख रहा है, एकदम थिक मसाला इसका रेडी हो चुका है। कितना सुंदर रंग आया है इसको और हमारी KATAHAL KI SABJI बिल्कुल रेडी है और हम इसे सर्व करेंगे। दोस्तों इसे VEGAN MEAT भी कहते हैं क्योंकि ये एकदम मीटी होता है टेस्ट में भी और टेक्सचर में भी। तो आप लोग भी ये सब्ज़ी बनाइए और मुझे ज़रूर बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसे लगी। ऐसे ही नई रेसिपीज़ के लिए नीचे जो सब्सक्राइब का बटन है उसे ज़रूर प्रेस कीजिए और बेल आइकन दबाइए अपडेट्स के लिए।